कि नमस्षकार दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका होश्ट और आप देख रहें आरके ट्रेडिंग तो दोस्तों जैसा कि आपको कहा था आज के लाइव वीडियो में कि अज प्रीमियम मीटिंग डे है और प्रीमियम खाएगा बैटके तो देखिए इस तरह से साइड़ बैंक निफ्टी ने आज प्रीमियम खाया है पूरा अगर आप 15 मिनिट का चार्ट देखेंगे तो इसी सिनेरियो को ध सिनेरियो में रहा अब देखें कोई पैसा नहीं बनाता है जो बनाता है वो आपको कि भणि बना रहा दो साइड़ सिनेरियो में क्या है का कि आपको अपना देख सरे को मैनेज कर國े चलना है और यह समझते आप यह बकार 40 आहिं निकले यह जो प्रिज्टेंस के निचे नही और आज रात में कुछ फेर डूट का मीटिंग भी है तो उसका भी इश्यू है इस वज़ा से ये साइड वेज़ रहा तो कल अगर सेलिंग करना तो इस एरिया के नीचे सेलिंग हो जागा ये तो आपको पता है कि 43,950-900 ये दो ऐसे एरिया जिसके नीचे निकलने के बाद आपको सेलिंग देखने को बनेगा तो आप बिल्कुल बिल्कुल सेल करिए कोई दिक्कत वाली बात ने 43,950 के नीचे सेल कर लीजे 43,900 के नीचे सेल कर लीजे इस दो एरिया के नीचे कहीं कोई दिक्कत ने और आपको टार्गेट आपको मिल जाएगा सिंपल सा है 43800, 44700 और 43600 आपके लिए एक नंबर यहां पर मैं फिर लिखना हूँ पर पहुँच जाता है तो आपको यहां पर पहुँच जाता है तो आपको यहां पर Contra Trade बनाना है City, Contra Trade यानि Sale का Position काट के Buy में सिफ कोना है एक बाद समझ गया है लेकिन ऐसा हो सकता है कि कल नीचे नहीं आए और यहां सी यह उपर की साइड में Bounce कर जा है तो देखे आपको Intry फिर Buy Side लेना होगा 44,000, 44,050 से लेके 44,075 यह वो एरिया जिसके उपर आपकी बाइंग इंट्री बनेगी और तब जो टार्गेट बनेगा आपको 44,100 पहला छोटा वाला दूसा 44,150 से लेके 44,200 अब आज का हाय अगर आप देखते हैं तो exact 44,200 का हाय इसने लगाया था है न यहां तक आपको जाक पहले के एक बार profit को book कर लेना चाहिए प्रॉफिट को book कर लेना चाहिए तर्टालीच 200 को पर अगर यह 15,20 में टीक गया तब आपको 44,200 को पर अगर 15,20 में टीक गया तो 44,300 से लेके 44,400 तक जा सकता है अब यह भी ध्यान रखना कि 44,500 एक ऐसा level है जो उपर अस्तर पर इस सिनेरियों में बाइ किया है तो आप यहां से call option लेना चाहिए तो जरूर लिजे 44,100 के इस टाइक प्रैस का call option ले सकते हैं इंडेक्स ऊपर तो यह call option ऊपर जाके profit देगा लेकिन next expiry वाला लेना यह भी ध्यान रखना है तो overall यह सिनेरियों है बैंक निप्टी में अब इसका gap up और gap down भी समझे आप लोग और जब market में आप live trade करें ना जब आप trade करें तो अपने risk को साथ में manage करके चलिए क्योंकि इस तरह के sideways scenario आपको सब्ता में एक दो दिन मिलेंगे और जब मिलेंगे तो आपको सिर्फ आपका risk management ही बचा सकता है दूसरा कोई नहीं बचाए है देखिए gap up होने के chance हो सकता है रात में कुछ भी हो सकता है gap up और gap down दोनों में से कुछ भी gap up तो यहां पर 44,000 के आज पास की closing है मैं maximum 44,500 का gap up देख चलता हूं तो बैंक निप्टी में यही सब है 400,500 पॉइंट 24,600 है ना यह दोनों ही area देखिए अभी मैंने थोड़ी द पहले आपको बताया था तो उसी area के आज पास में यहां कहीं पर अगर यह open होता है तो आपको एक बार पहले टाइम में सेल मारना है नीचे target आपको 44,400 से लेके 44,100 तक का target आपको मिल सकता है उपर यह सतरों से आप put option लेना चाहां तो जरूर लिजे 44,500 के strike price का index नीचे पहले आपको सेल ही करना है अब मालते gap नहीं होके किसी कारण बस यह gap down हो जाता है और इसी तरह से यह 43,500 के पास में उपन हो जाता है क्योंकि यह बीच में close कर रहा है तो अगर यह 43,500 पे open हो जाता है तो आपको directly यहां पर buy कर लेना है 43,400 पे open होता है gap down तो आपको buy करना है 43,600 पे open होता है buy करना है लेकिन अगर आपको 43,600 पे open होता है buy किया और यह नीचे गिर गिर गिया तो आपको वहाँ पर quantity aid करना है यह आपको ध्यान रखना है और इस तरह से target जो आपको मिलेगा 44,600 के आसपास 44,700 से लेके 44,100 का target मिलेगा और आप यहां से call option ले सकते 43,600 के strike price का वह भी next expiry का लेना है और यह put भी next expiry वाला ले रहा है तो यहां से index जब उपर चाहेगा तो यह put option call option आपको profit देगा लेकिन अगर यह नीचे आता इस scenario में अगर यह नीचे को तोड़ेगा तो हम buy side जाएंगे अगर यह नीचे के बकसे को तोड़ेगा तो हम sell side जाएंगे इतना पता है ठीक है अब देखिए कुछ लोग nifty bank यह नि बैंक निफ्टी के अलावर निफ्टी में भी trade करते हैं निफ्टी बकाइदा पहले से मजबूत है बैंक निफ्टी के मुकाबले कल भी मैंने यह बात बताया तो और इस निया साबित भी करके दिखाया कि सांदा तरीके से आप इस एरिया के पास नीचे आए और वह उपर बनेगा 18,775 से 18,800 के ऊपर आपको एक तेजी देखने को मिलेगा अगर आप बाय करना चाहें तो 18,775 के ऊपर या फिर 18,800 के ऊपर थोड़ सस्टेन होने दिजी तब आपको यहां इसके बाद एक बाइंग बनेगा और इस condition में target आपको 18,825 से लेके 18,900 तक का target बने यहां से बाला इंडेक्स ऊपर जागा तो यह कॉल उपर जाके प्रॉफिट देगा लेकिन अगर सेल साइड हुआ तो आप देखें यहां से क्या है कि यह ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है तो आपको 18,700 के नीचे सेल भी करना है यह धियान रखना है ऐसा नहीं कि नहीं कर सक बिल्कुल करेंगे 18,700 के नीचे आएगा तो आप जरू सेल करें तार्गेट आपको 18,675 से लेके 18,600 तक मिलेगा आप देखें यह 650 और 600 600 के पास से यहां से सपोर्ट लेकि यह बाउंस कर गया है तो इस हिसाब सकर यह गिता यह अरिया आपका सपोर्ट का का काम करेगा तो लेकिन यह अगर गैप आप और गैप डाउन हो गया तो अच्छी बात है हो जाए अगर यह डार्क लिए 18,000 पर ही 19,000 पर खुल जाए तो बहुत अच्छी बात है गैप अना 18,750 पर है डेर सो पॉइंट अगर ऊपर खुलता है तो कितना पर खुलेगा 18,900 पर खुलेगा य आप सेल ही करेंगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यह तीनों ही अडिया सेल का हुगा टार्गेट नीचे की तरफ में 18,850 से लेके 18,750 तक का टार्गेट आपको मिलेगा ऊपर से आप पूट अप्शन लेके चल सकते हैं 18,900 के स्टाइक प्राइस का इंडेक्स नीचे तो इन पर दूट दूट यहां पर आपको बाई कर लेना है 18,600 पर खुलता है तो भी आप यहां पर बाई कर सकते हैं 18,550 तो भी बाई करेंगे अगर 18,600 पर खुलता है तो आप बाई जरूर करेंगे लेकिन नीचे आने के बाद आपको quantity और भी buy side में एड करना होगा टार्गेट ऊपर की साइड में आप 18650 से लेके 18,750 तक का लेके चल सकते हैं कॉल ओप्षन लेना है जरू कॉल ओप्षन लेजे 18,600 के श्ट्राइक प्राइस का नेक्ट इक्स परिवला है बैंक निफ्टी ही आपको जाद तेजी दिखाएगा ठीक है तब मिलता हूं नेक्ट वीडियो में तर तक के लिए तो बहुत बहुत धन्निवाद लेकिन टेलिग्राम चैनल आरके टेडी मोईल अपको जरूद ज्वार करें बहुत बहुत धन्निवाद